जिला भास्पा महिला मोर्चा की जिला स्तरिय बैठक जिला अधिक्ष रासकुमारी की अधिकस्ता में संपन हुई जिसमें परदेश भास्पा प्रवक्ता प्रेम चोहान ने विशेश अतिथी के रूप में शिर्कत की बैठक में परदेश सरकार की ओर से रसोई गया सिलेंड में 133 रुपे कमी करने पर मुक्यमंत्री जाराम ठाकूर का अभार प्रकट किया गया। बैटिक में बताया गया कि परदीश भर में अपना बूस सबसे मजबूत पर महिलाओं को जोड़ने का काम पूरा कर लिया गया है। बूस सतर पर दस महिलाओं को जोड़ने और गाम की महिलाओं को लोगसभा चुनाब में पार्टी परत्याशी के पक्ष में मजबूत किया जाएगा। इसके साथ मंडल अध्यक्ष को नीमित रूप से बैठके करने के निदेश दिये गये हैं। इससे संगठिन को बोस सतर पर मजबूत कर एंदर्व परदेश सरकार की उपलब्धियों को आम लोगों तक पहुंचाया जा सकेगा। इसके लिए हमने मुख्या मंतरी का आध्यक्ष दन्यवाद पस्ताव रखा। और उसके इलावा जो मुख्या मंतरी में पिछले एक सार के अपने जो एक सार उनका बतीत हुआ है। इसमें जो महिलाओं के लिए विवेन योजनाए उनके लिए जो ब्रविच स्कीमें हैं। उसके विष्ट्रिफ चर्चा हुई और मुख्या मंतरी का दम्याबाद किया गया कि इन योजनाओं में अधिकतर फाइदा जो हैं। और दूसरा यह जो बैठेक थी खास तोर पे हमारा जो पिछले कही दिनों से जो कारिकर्म चर रहा है एक बूच पे दस महिलाओं को जोड़ने का। यह हमारा कंप्लीट हुआ है। इसलिए सारी मंदल द्यक्षाओं से विस्त्रित चर्चा हुई कि कहा कोई कमी रह गई। सब मंदलों की महिलाओं ने यह जानकरी दी कि पांचों के पांचों मंदलों में एक बूच पे दस महिलाओं जोड़कर कारिया वो पूरा हो चुका है। और आगामी लोगसवा चुनाओं के सामने रखते हुए भी यह महिला मोचान ने एक योजना बनाई कि किस तरह से हर बूच पे महिलाओं को जोड़कर परचार किया जाएगा और दुखुए।